शराब घोटाले में तिहाड़ में बंद दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल की जमानत अर्जी पर आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई है। अब से कुछ ही देर में सुबह साढ़े दस बजे केजरीवाल की अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है। अरविंद केजरीवाल ने सीबीआई की गिरफ्तारी को सर्वोच्च न्यायालय में चुनौती दी है। पिछली सुनवाई में कोर्ट ने सीबीआई को केजरीवाल की याचिका पर जवाब देने के लिए समय दिया था। सीबीआई आज कोर्ट में अपना जवाब रखेगी। आपको जानकारी दे दें, अरविंद केजरीवाल को शराब घोटाले में ईडी केस में जमानत मिल चुकी है और अगर ऐसे में आज उन्हें सुप्रीम कोर्ट से राहत मिलनी है तो केजरीवाल तिहाड़ से बाहर आ जाएंगे। हमारे सहयोगी अतुल भाटिया, भास्कर मिश्रा और साथ ही गौनिका अरोड़ा इस वक्त लाइव जुड़े हुए हैं। गौनिका, कितने बजे से आज सुनवाई शुरू होगी?
देखिए बिल्कुल मीनाक्षी, साढ़े दस बजे का वक्त है और क्योंकि मैटर नंबर दो ही है, कोर्ट नंबर चार में जस्टिस सूर्यकांत, जस्टिस उज्जैन भोयल की बेंच है और इस पूरे मामले पर सुनवाई जल्दी शुरू हो जाएगी, यानी कि लगभग माने तो दस चालीस, दस पैंतालीस तक सुनवाई शुरू हो जाएगी। और क्योंकि अरविंद केजरीवाल की जमानत याचिका पर पिछली बार भी सुनवाई हुई थी, चौदह अगस्त को ये हेयरिंग हुई थी और उसके बाद कोर्ट ने वक्त दे दिया था सीबीआई को काउंटर एफिडेविट फाइल करने के लिए और आज काउंटर एफिडेविट सीबीआई की तरफ से फाइल किया जाएगा। हालांकि वक्त मांगा जाएगा या फिर फाइल कर दिया जाएगा, इस पर देखना होगा, क्योंकि आज का दिन आम आदमी पार्टी ये मानकर चल रही है कि अरविंद केजरीवाल को सीबीआई के मामले में जमानत मिल जाए, क्योंकि ईडी के मामले में पहले ही उनको रिलीफ मिल चुका है। और दूसरा मैटर यह है, अरविंद केजरीवाल ने अपनी अरेस्ट को चुनौती दी है। हालांकि उस मैटर में अरेस्ट तो वो काफी दिनों से हो चुके हैं, उसमें कोई उन्हें कोई जल्दी रिलीफ।
बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं गौनिका। अतुल भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे भी हम डिटेल ले लेते हैं। अतुल, देखिए, ईडी के केस में जब अंतरिम जमानत मिल गई है तो आम आदमी पार्टी भी ये मानकर चल रही है कि सीबीआई के केस में भी जमानत मिल जाएगी। ऐसे में चैलेंज अब ईडी और सीबीआई के सामने ये है कि एक तो पब्लिक ओपिनियन उनके बारे में फिर से चेंज होगा और आम आदमी पार्टी के पास भी सुनहरा मौका होगा कि वो आरोप लगा सके इन जांच एजेंसियों पर।
देखिए मीनाक्षी, अगर पिछली जमानतों का अगर हम देखें, जिस तरीके से के कविता को जमानत मिली, डिप्टी सीएम रह चुके मनीष सिसोदिया को बेल मिली, चाहे विजय नायर को बेल मिली, इसमें कोर्ट ने सीबीआई या ईडी की इन्वेस्टिगेशन पे कोई कमेंट नहीं किया। जो भी कमेंट हुआ ये हुआ कि कितने समय से वो जेल के अंदर बंद है, आखिर कब तक उनको जेल के अंदर बंद रखा जाए। और सबसे अहम यहां पर यह कि जेल एक अपवाद है और बेल एक नियम है, ये तमाम आदेशों के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। और इसी को आधार बनाकर, क्योंकि अभिषेक मनु सिंघवी आज भी इसी बात को आधार बनाएंगे कि इस मामले के अंदर के कविता को सुप्रीम कोर्ट जो है वो बेल दे चुका है। और आपको याद होगा कि के कविता की गिरफ्तारी के बाद ही 21 मार्च को अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया गया था। 10 दिन की वो ईडी की कस्टडी में रहे थे और उसके बाद 1 अप्रैल को उनको तिहाड़ जेल भेजा गया था। और इसके बाद क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट है उसने इलेक्शन के दौरान, लोकसभा चुनावों के दौरान जो अंतरिम जमानत है वो अरविंद केजरीवाल को दी थी, लेकिन उसके बाद तिहाड़ जेल में जाकर सीबीआई उनसे पूछताछ करती है और उसके बाद कोर्ट में उनको प्रोडक्शन वारंट पर पेश किया जाता है, जहां पर सीबीआई अपने मामले के अंदर जो शराब घोटाला है उसमें अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार करती है।
बिल्कुल ठीक बात है।
तो अभी जिस तरीके से ईडी के मामले के अंदर
इसलिए इसलिए आम आदमी पार्टी ये मानकर चल रही है कि राहत मिलनी तय है। भास्कर, मनीष सिसोदिया तो इतने श्योर है कोई कह रहे हैं कि एक दो दिन के अंदर कांग्रेस के साथ गठबंधन का ऐलान हो जाएगा कि ये होना है या नहीं होना है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल बाहर आने वाले हैं।
मनीष सिसोदिया ही नहीं, पूरी पार्टी और बल्कि इस केस से जुड़े हुए जितने भी लोग हैं वो ये मान रहे हैं कि इस केस में जैसे दूसरे आरोपियों को जमानत मिली है तो उस हिसाब से अरविंद केजरीवाल को भी अब जमानत मिल जाएगी। अरविंद केजरीवाल आज ही जेल से बाहर आ जाएंगे, ये उम्मीद है पार्टी के तमाम लीडरशिप को। और इस लिहाज से कई फैसले जो लिए जाने थे उसको टाला गया है। और ये मान के चलिए कि कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच हरियाणा में जो गठबंधन होगा उसका आखिरी फैसला कल हो जाएगा। और कल की बात इसलिए की जा रही है कि ये मान रही है आम आदमी पार्टी कि आज देर शाम तक अरविंद केजरीवाल जेल से बाहर आ जाएंगे और उसके बाद वो फैसला ले लेंगे कि हरियाणा में गठबंधन करना है या नहीं करना है, करना है तो किस आधार पे करना है। हालांकि जो भी बातचीत चल रही है उनके संज्ञान में है, अरविंद केजरीवाल की अनुमति के बाद बातचीत चल रही है, लेकिन पार्टी को उम्मीद है कि आज देर शाम तक अरविंद केजरीवाल तिहाड़ जेल से बाहर आ जाएंगे और पार्टी के लिए ये न सिर्फ हरियाणा बल्कि दिल्ली के चुनाव के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है।
जी जी।